दोस्तों आज की हमारी स्मूवी का नाम है ब्रीडर इंसाइट देर बॉडिज वेसे तो मैं एक ब्रीडर मुवी पहले ही एक्स्प्रेइन कर चुका हूँ जिसके विउस अल्रेडी लाखों में हैं और आप भी उस मुवी को देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप तो आईए विडियो शुरू करते हैं तो मुवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि किसी ओरत ने पुलिस को फोन किया है और वो अपने बेटे के लापता होने की इन्फोर्मेशन दे रही है लेकिन उसकी आवास फोन पर ठीक से सुनाई नहीं देती और ये सीन यहीं पर काटे सा शेयर की है जहां पर कुछ लोगों के किड्नेप होने की घटनाए हो रही थी जिससे न्यूज रिपोर्टर न्यूज में कवर कर रही थी और वो ये कहती है कि पिछले कुछ महीनों से लोग लापता हो रहे हैं लेकिन मालता की पुलिस कुछ भी पता नहीं लगा प कर रहा था और फिर ये आदमी एक दूसरे रूम में एंटर करता है जहां पर कुछ लोग बंदे हुए थे उनके शरीर पर घाव थे और वो घाव पूरी तरसे खुले हुए थे और ये कीड़े इनी जिन्दा लोगों के घावों में पल रहे थे ये सीन यहे पर कट होता है और नेक्स्ट सीन में सेंडरा नाम की एक प्राविट डेटेक्टिव पेगनेंट थी और वो अपनी मेटरिनिटी लिव लेकर घर पर आराम कर रही थी लेकिन फिर उसकी असिस्टेंट जैनी आकर उससे कहती है कि ओल्गा नाम की एक उरत उससे मिलने के लिए जित कर रही है ओल्गा वही ओरत थी जिसने मूवी की स्टाटिंग में पुलिस को फोन लगाया था लेकिन पुलिस से उसे कोई भी मदद नहीं मिली ओल्गा सेंडरा को सारी चीज़े बताती है कि उसका बेटा कर्ट मालता शेहर से गायाब हो चुका है और पुलिस उसका साथ नहीं दे रही है सेंडरा ओल्गा की हेल्प के लिए तैयार हो जाती है और ओल्गा उसे बताती है कि कर्ट को गाया हुए एक महीन नहीं हो चुका है वो सुबह जॉगिंग पर गया था और वापस ही नहीं आया कर्ट को बहुत जोड़ से प्यास लगी थी और उसे एक गरेज का दर्वाजा खुलावा दिखाई देता है जहां पर जाकर वो एक आदमी से चेंज मांग रहा था क्योंकि उससे बहुत जोड़ से प्यास लगी थी वो आदमी कर्ट को कहता है कि वो वेंडिंग मशीन बंद है लेकिन वो अगर चाहे तो उसके लिए कुछ डिंक ला सकता है जिसके बार में कर्ट उस आदमी के गरेज में एंटर होता है और फिर वो आदमी कर्ट के लिए डिंक रेडि करता है लेकिन वो आदमी उस ड्रिंक में कोल्डरिंग के साथ साथ कुछ और भी डाल रहा था जिसे पीने के बाद में कर्ट को कुछ अजीब फिल होता है और उसे खून की उल्टिया होना चालू हो जाती है और फिर देखते ही देखते उसकी आख, नाख और सब्दूर से खून बेहने लगा था कर्ट की हालत भहुत खराब हो गई थी और फिर वो आदमी उससे अंदर लाकर उल्टा लेटा देता है और फिर उसके पीछे एक इंजेक्शन से कुछ लिक्विड को इंजेक्ट कर देता है और यह आदमी वही ब्रीडर था जो लोगों को गयाब कर रहा था फिर नेक्स्ट सीर में हम देखते हैं कि दो शिकारी अपने घर के आसपा से शिकार कर रहे हैं इनके नाम थे केनेथ और मारकोस मारकोस शिकार के तलाश में आगे जा रहा था जहां पर उसे रास्ते में एक चोटी लड़की मिलती है और तभी पीछे से ब्रीडर आकर मारकोस की ही गन से उसके पेर में शूट करके उससे अपने साथ में ले जाता है मतलब कि ये शिकारी ही अब शिकार हो गया था यहां पर सेंडरा कर्ट के केस को सौल्व करने के लिए रिसरच कर रही थी कि कर्ट से पहले यहां कितने लोग गायब हुए हैं उसे पता लगता है कि गायब होने वालों में जादतर लोग टूरिस्ट थे जो मालता घुमने के लिए आई हुए थे कुछ की बॉडिस कभी नहीं मिली और जिनकी बॉडिस मिली थी उनके शरीर पर बड़े बड़े घाव थे जिन में कीड़े पाए गए थे और जाँच में पता चलता है कि ये कीड़े उसकी बाड़ी में पहले डाले गए थे जबकि ये कीड़े किसी जीव या इनसानों के मरने के बाद में पढ़ते हैं जैनी को इन कीड़ों के बार में पता था और कीड़ों की स्टेडिस को एंटेमलोजी कहते हैं जैनी सेंडरा को कहती है कि मास में पलने वाले किलो को नेक्रोफेगस लारवा कहा जाता है जो कि मक्षों के लारवा होते हैं लेकिन लोगों की बॉडिज में मिलने वाले ये लारवा किसी और केड़े के थे जेनी ये कहती है कि ये लार्वा इंसान की बॉड़ी में जल्दी बढ़ते हैं और ये भी हो सकता है कि कोई व्यक्ति जान बूछकर इन लार्वा की ब्रीडिन्ग करवा रहा हूँ क्योंकि ये लार्वा बहुत सारे पैट्स का खाना बनाने के काम में आते हैं और इंटरनेशनल मार्केट में इनके कीमत बहुत ज़ादा है लेकिन कोई विक्ती सिर्फ इन लार्वा को बेशने के लिए क्यों किसी इनसान की जान लेगा जैनी को बस ये शक्ता कि ऐसा भी हो सकता है लेकिन सेंडरा उसका मज़ाक उडाती है और वो इस केस को ज़्यादा स ब्रीडर गया होगा उन कीलो को बेशने के लिए फिर ये सीन कट होता है और शिफ्ट होकर ब्रीडर के यहाँ पर आता है जहां पर ब्रीडर की बेटी अपनी डॉल से खेल रही थी और उसके पिता यानि की ब्रीडर लोगों के शरीर में कीलो की ब्रीडिंग करवा रहा था और जिस आदमी के पेट में कीडो की ब्रीडिंग हो रही थी उसका नाम था कर्ट ब्रीडर के जाने के बाद में उसकी बेटी कर्ट के पास में आकर उसके मूँ पर पॉली बेक को लपेट देती है और फिर वो उसके चेरे पर चाकू से मार मार कर कर्ट का खेल खत्म कर देती है और इन कीड़ों को उठा कर देखती है जो कि बहुत ज़्यादा डिस्टरबिंग सीन था इदर शिकारी मार कोस को होश आता है तो वे देखता है कि वो एक रूम में केद है जहाँ पर एक और आदिमी मौजूद है ब्रिडर आकर मार कोस को एक गलास में कोई ड्रिंक पिला कर जाता है जिसके बार में मार कोस को अपने सिर में बहुत दर्द मेहसूस हो रहा था यह सीन यही पर कट होता है और हमें देखते हैं कि एक टूरिस्ट कपल मालता आइलेंड पर गुमने आये हैं और जंगल में इंजॉय कर रहे हैं लेकिन जब वे जंगल से वापस लोटते हैं तो उनके साइकल वहाँ पर मोजूद नहीं थी जिससे कि वो यहाँ पर आये थे और फिर साइकल के टायर के निशान का पीछा करते करते हैं वो लोकल पुलिस को कॉल करके साइकल गुमने की इंफोर्मेशन देते हैं वो टायरों क पीछा करते करते एक घर में पोचते हैं जहां उनकी साइकल खड़ी हुई थी और ये घर था उसी शिकारी केनित का वो उनसे कहता है कि उनकी साइकल रास्ते के बीचो बीच में खड़ी थी और इसलिए वो उसे उठाकर यहां पर ले आया क्योंकि मालता आइलेंड पर अकसर यं记 शूर्या हुआ करती है। जिसके बाल में ये टूरिस्ट कपल अपनी साइकल को लेकर जाही रहे थे, कि तबी केनत उनने टृक करता है और अपने घर के अंदर ले आता है, जो कि एक बहुती ज़ादा छोटा रूम था। केनत उन्हें बेर आफर करता है और अपने कजिन भाई के बार में पूछता है कि उन्होंने उससे कहीं पर देखा है चुकि वो गायब है तब भी उन्हें बाहर से किसी की आवाज़े आती है और वो जाकर देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उनके साइकल गायब हो गई है केनत उन्हें कहता है कि वो जाकर चोर को पकड़ता है तब तक वो उसके घर में उसका इंतजार करे और फिर इदार हम देखते हैं कि ब्रीडर एक मास्क पहने हुए है और वो उस कपल की ड्रिंक में कुछ डाल कर वहां से चला जाता है जिसकी किसी को भी खबर नहीं होती जब एक कपल वापस रूम में आते हैं तो यहाँ पर कोई नहीं था यह दोनों अपनी बियर खतम करते हैं और फिर यह लड़का सोचता है कि यहाँ पर कोई नहीं है और मौके का फायदा उठाय जाए वो अपनी गर्फरेंड के साथ में इंटिमेट होता है और तभी उस लड़की को खून की उल्टिया होने लगती है और उस लड़के के भी आख, नाख और सबी दूर से खून बेहने लगा था वे बेहोशोकर जमीन पर गिर जाते हैं और तभी वहाँ पर बीडर भी आता है उन्हें अपने साथ ले जाने के लिए नेक्स्ट सीन में मारकोस सलाखो के पीछे था वो भी दर्द में था और खून की उल्टिया कर रहा था उसके साथवल आदमी बिल्कुल ठीक था और तभी वहाँ पर बीडर की बेटी आती है मारकोस को देखने के लिए तभी सलाखो में केद वो आदमी बीडर की बेटी को पकड़ कर मारकोस से उसका हेर पिन निकालने को कहता है ताकि वो वहाँ का लोक खोल सके और इधर वो बीडर भी पहुशने ही वाला था उन टूरिस्टों को लेकर मारकोस जैसे तेसे उड़ता है और उस बच्ची का हेर पिन निकालता है और लोक को खुल कर वो उस बच्ची को ही अंदर बंद कर देते हैं मारकोस की हालत बहुत ज़्यादा खराबती लेकिन वो जैसे तेसे उस आदमी के साथ बहार आकर अपने फोन डूनते हैं और फिर मारकोस अपने वाकी टॉकी पर केनेथ को मेसेज देता है और ब्रीडर के घर की लोकेशन बताता है केनेथ ब्रीडर के पास में ही था और वो तूरंत मारकोस को बचाने के लिए निकलता है मारकोस और वो आदमी वहाँ से भागी रहे थे और तभी वो रास्ते में ये देखते हैं कि यहाँ पर कई सारी लाशे पड़ी है जिन पर ये कीड़े पल रहे हैं और इनमें से कुछ लोग तो अभी भी जिन्दा है वो दोनों जैसे तेसे भाग कर बाहर निकलते हैं और केनेद भी उनके पास पहुच चुका था लेकिन तभी पीछे से ब्रीडर भी आ गया था वो सबसे पहले केनेद को अपनी गंज से उड़ाता है और फिर वो मारकोस के मुँ में अपनी बंदुक को डाल कर उसकी खोपड़ी के चितरड़ चितरड़ कर देता है फिर अब दूसरा आदमी भी यहां से बचकर निकलने वाला था और इन दी एंड ब्रीडर उसे पकड़ ही लेता है सिन कट होता है और हम देखते हैं कि जैनी एक पेट शॉप में है जहां पर वो ओनर से पूश्टाश करती है लेकिन ओनर उसके साथ में कौपरेट नहीं कर रहा था और वो जैनी से कहता है कि वो बस एक प्राइवेट डिटेक्टिव की असिस्टेंट है उसे पूश्टाश का कोई भी अधिकार नहीं है लेकिन फिर जैनी उसे धमकाती है कि अगर उसने उसका साथ नहीं दिया तो वो अगली बार यहां पर पूलिस के साथ में आईगी जैनी बस यहां पर यह जानने आई थी कि क्या यहां पर कोई उससे वो कीड़े बेचने आता है शौप ओनर उस बीडर से कीड़े जरूर खरीता था लेकिन वो उसका नाम नहीं बताना चाहता था लेकिन जैनी उसकी शौप की CCTV फूटेज देखने के लिए उसे मना लेती है अगेंसीन कट होता है और यहां पर बीडर उस आदमी को पकड़ चुका था और उसे वो बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर रहा था दरसल यह आदमी पुलिस वाला था और जान बुचकर यहां पर आया था और बीडर यह जानना चाहता था कि वो यहां पर क्यों आया है इस आदमी के मुबाइल पर सेंडरा का कॉल आता है जिसके बार में बीडर इस पानी में डूबो डूबो कर मार डालता है नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि ओल्गा सेंडरा के घर पर आई है क्योंकि उसके बच्चे की अभी तक कोई ख़बर नहीं है ओल्गा को ये लगता है कि सेंडरा बस टाइम वेस्ट कर रही है इन्वेस्टिकेशन के नाम पर जिस पर सेंडरा गुस्सा हो जाती है और दोनों में लड़ाई होती है ओल्गा सेंडरा को बुरा भला कहती है और ये भी कहती है कि क्यों उसे उसका पती छोड़कर चला गया और तभी जैनी आकर सब कुछ समालती है और बताती है कि वो इन्वेस्टिगेशन कर रही है जिस पुलिस वाले को ब्रीडर ने किड्नैप किया था वो पर सेंडरा का हस्बेंड था और वो भी ब्रीडर के जाच परताल करते समय उसके चंगुल में आ गया और तभी अचानक होता ये है कि सेंडरा ओलगा को वोड़का फिलाती है जिसमें जेर था जिससे की ओलगा वही पर मर जाती है और फिर सेंडरा जेनी को भी बोटल से उसके सीर पर माल कर उसे घायल कर देती है फिर सिन कट होता है और ये ब्रीडर उस पेट शॉप के ओनर को भी उठा लेता है क्योंकि उसने जेनी की मदद की थी जेनी को जब होश आता है तो ये देखती है कि वो ब्रीडर के यहाँ पर कैद है और उसके सांथ में वो पेट ओनर भी है जिसके बार में ब्रीडर शॉप ओनर के पास में आता है और उसे उठा कर ले जाता है उसके उपर ब्रीडिंग करवाने के लिए और फिर हम देखते हैं कि पीछे से सेंडर आती है जिससे देखकर सबी शोक हो जाते है और फिर यहाँ पर एक बहुत ज़ादा गहरा राज गुलता है सेंडरा और ब्रीडर का अफिर चल रहा था और उसके हस्बेंट को इसके बारे में पता लग गया था और इसलिए वो उसे चोड़कर चला गया और जो बच्चा Sendra के पेट में था वो ब्रीडर का ही था जिसके बार में Sendra शॉप ओनर के पास में आती है और उसकी गर्दन में चाकु अउसा कर उसे मा डालती है और फिर वो उसे काटते काटते ब्रीडर से कहती है कि वो नजाने कब से उसे बचाती हुई आ रही है लेकिन ब्रीडर बस अपने फाइदे के लिए लोगों को मारे जा रहा था सेंडरा और ब्रीडर अपनी बातों में लगे हुए थे और हम देखते हैं कि यहाँ पर ब्रीडर की बेटी जेनी को आजात कर देती है क्योंकि ब्रीडर सेंडरा को भी वो एंग्जेक्शन लगाने आ रहा था जिन में इन कीडों के लारव होते थे फिर ब्रीडर जब जेनी के रूम में पहुचता है तो वे देखता है कि जेनी वहाँ पन नहीं है और वो जेसे ही पलटता है तो जेनी उसके सीर पर बोटल फोड कर उससे ही लॉक अप में डाल कर वहाँ से भाग निकलती है यहाँ पर सेंडरा परेशान बेटी थी क्योंकि उसका पती भी मर गया था और उसका बॉइफरेंड भी अब नहीं बचने वाला था और तब ही जेनी यहाँ पर पहुच जाती है सेंडरा के पास में उसे सजा देने के लिए सेंडरा उससे खेती है कि वो फसी हुई थी और अगर वो चाहे तो उससे छोड़ने के बदले उसे बहुत ज़ादा पेसे देगी लेकिन जेनी उसकी बाते नहीं सुनती और वो बीडर की बेटी के साथ में मिलकर उसे वही पर उसी चेर से बान देती है और फिर बीडर की बेटी सेंडरा के पेट में वही इंग्जेक्शन लगा देती है जिसमें की वो कीड़ों के लारवा होते थे जिसके बार में ये दोनों यहां से चले जाते हैं और एक सीन में हम ये देखते हैं कि बीडर के पास में लॉक की चाबी थी और वो उस लॉक को खोल लेता है फिर नेक्स्ट सीन में हम यह देखते हैं कि एक न्यूज शो पर जेनी का इंटर्व्यू चल रहा है वो बताती है कि बीडर ने अपनी बच्ची को ही किड्नेप कर रखा था और वो अब चाइल्ड केर में हैं उन लोगों को बीडर के गैरेट से कई सारे लाशे मिली लेकिन व यही पर एंड हो जाती है तो दोस्तों यह मूवी एक एसे बीडर पर है जो कुछ कीडों की बीडिंग करता है इंसाने के ऊपर वो लोगों को किड्नेप करके पहले उन्हें एक ड्रिंक पिलाता है जिसमें वो कीडों के लारवा होते हैं और वो उनके दिमाग और अंदर के पार्ट को खाकर बड़े होते हैं लेकिन बीडर की बेटी को यह सब अच्छा नहीं लगता और वो जैनी के साथ में बीडर को रोखने की कोशिश करती है मूवी के एंड वाले सीन में दिखाया गया है कि बीडर और सेंडरा दोनों बच जाते हैं क्योंकि उनके पास में उन को सब्सक्राइब जरूर से करें और अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में